कि एकाइज विल्कम बैक तो मैं यूट्यूब चैनल है मैं सल्वाइश नभी अच्टिछ यू दा इलेक्ट्रिक फिल्ड लाइंज ओके इट पार्ट ओफ एलेक्ट्रिक चार्जेसंद फिल्ड ओके सो विदाओ विस्टिंग विस्टिंग टाइम लेट गेट स्टार्टिड देखो हमें पता है कि एलेक्ट्रिक फिल्ड लाइंज पॉजिटिव से नेगेटिव की ओर ट्राविल करती हैं यह हमें बेसिक पता है इसका ठीक है तो अब देखो यह हमारा केस हो जाएगा प्लस चार्ट आइगा प्लस से नेगेटिव हो सकता है इधर हो इंधर खिए ऊंकी एक गोसी में पॉस्टिवध का हो गया और ऑगा बोले नेगेटिव point charge है तो हमें पता है positive से negative जाती है तो यह कहीं infinity पे positive होगा हां से negative में आ गई ठीक है यह आ गई negative पे ठीक है तो यह तो हो गया point charge का ठीक है अब अगर हम बात करें यह हम समझ में आ गया ना कि यह point charge यह point charge का ठीक है अब हम बात करें अब हम बात करें कि एक dipole में कैसे situation होती है कि जब हमको 2 point charge दिये हों 2 charges दिये हों plus और minus ठीक है तो इसको देख लेते हैं let me take color अब देखो हमें पता है कि यह plus charge एक minus charge दिया गया है हमें पता है positive से negative के ओर जाता है तो देखो positive से negative जा रहा है यह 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 और देखो कितनी सारी होंगी कि गूम के जा रहा है बहुत सारी होंगी यह तो कम दिखाईए ऐसे ऐसे होंगी सारी ठीक है कि ऐसे गूम के जा रही है आई हो समझ में आ रहा होगा ठीक है कि यह positive से negative जा रही है गूम के भी जा रही है positive से negative ठीक है क्योंकि बहुत जादा हो गई इसलिए ऐसे जारी है बहुत जादा है कि हमें तो कहीं आध्ये का पाथ तो दिखाई नहीं दे रहा है वह हम इमाजिन करते कि हाँ यह ऐसे ऐसे कहीं घूम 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 के आ रही होगी ठीक है यह ऐसे situation डाइपोल में डाइपोल में बनती है डाइपोल में क्या होता है यह एलेक्टिक डाइपोल में आपके दो चार्ज थोते हैं प्लस और मानस एक एंड पे लगए होते हैं इक्वाल चार्ज़़़ज़़ज़़ज़़श तो वह ही यह situation डाइपोल में देखी जाती है ठीक है अब आ जाओ अब हमको जब दो प्लस दिये हूँ हमको दो पॉस्टिव चार्ज दिये हूँ तो हम कैसे करेंगे एक ही ये हमको पॉस्टिव चार्ज दिया है एक ही ये पॉस्टिव चार्ज दिया है ठीक है तो हमें पता है positive positive एक दूसरे में repel करते हैं तो देखो ये ऐसे attract तो करेंगे नहीं ये तो गलत हो जाएगा फिर तो ये repel कर रहे हैं तो ये इधर के और भगा रहा है इसको इधर भगा रहा है किसी को इधर भगा रहा है बाहर के और भगा रहा है कोई अंदर के और नहीं आ रहा है ठीक है तो में इस यह बता रहा है कि अगर दो पॉस्तिव पॉइंट चार्ज हुए तो हमारा इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो रिपल कर जाएगी ओके पूल जाते हैं अब देखो अब हमें यह दे सकते हैं कि एक हमको दिया है कि पॉस्तिव चार्ज है एक बहुत लंबा है एक लाइन में पॉस्तिव चार्ज है तो वही ऐंसे सेम फांसरे दिए शाटी नियुर्म ही नियेगे करें यह साब एकजो गर्वाह ध्यूंस करने um में distance सभी का same होता है ठीक है इस लग लोगे इसको बोलते है uniform uniform ठीक है uniform electric lines और ये ऐसे positive से बाहर निकल रहा है positive से बाहर ही तो निकलती है a trap थोड़ी नहीं कर देगे एक दूसरे में ठीक है I hope ये समझ में आया होगा okay एक शायद और है बेट अ मिनिट वो मैं next वाला अच्छा रुको मैं next वाला case भी यहीं पर समझा देती हूँ मैं वो pick नहीं लाई हूँ ठीक है एक काम भरती हूँ मैं wait a minute देखो यह मैंने थोड़ा cover किया है कि ताकि मैं आप लोग को second वाला case समझा सकूँ ठीक है अब हमको दिया है एक line में negative है एक line में positive है ठीक है हमको दिया है यह negative, negative, negative negative, negative, negative ठीक है यह है positive positive, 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 positive ठीक है फिर electric feed lines हमें पता है positive to negative जाती है तो यह ऐसे जाएंगे ठीक है यह ऐसे कहीं कर लोके जाएंगे ठीक है I hope यह समझ में आया होगा कि अगर आपको positive अगर आपको एक line में positive और negative मिले तो आप यह ऐसे बनाओगे ठीक है और आपको एक line में यह positive मिले तो आप ऐसे बनाओगे और यह positive, positive मिले तो ऐसे बनाओगे बाहर के और कर दोगे और सिर्फ positive और minus होगा तो इसको अट्राक करवाद होगे और यह point charges के cases में है सिर्फ एक charge होता है positive तो इसको बाहर क्यों निकाल दो negative है तो इसको अंदर क्यों लाओ दो ठीक है बागी यह तो नहीं था ओके तो आई होप electric feed lines आप लोगो समझ में आई होगी अब मैं इसको इसकी properties बता देती कि properties क्या क्या है अगर हम बात करें properties की तो देखो एक तो है कि proper यह electric feed lines कभी एक दूसरे में intersect नहीं होती जैसे यह है तो एक दूसरे मिलेंगी नहीं कभी ठीक है यह होती है intersection is impossible electric field lines जो होती है वो positive to negative जाती है यह second property होगे इनकी ओके और यह third property है कि जो electric feed lines है ऐसे नहीं है कि ऐसे ऐसे सर डैश डैश कट पिला इसमें कोई break नहीं होता है ठीक है these are continuous यह continuous होती है ठीक है no breaks इसलिए यह imaginary तो है these are imaginary but these are real imaginary है but real है बतला यह सही में direction बताती है ओके और electric field lines अगर suppose करो यह conductor है इसके अंदर है electric field lines यहां से पास होई तो यह electric field lines zero हो जाएगी ठीक है यह इसकी next property है okay और second property यह एक दूसरे के parallel रहती है तभी intersect नहीं करती है ठीक है next property okay I hope यह properties और यह समझ में आया होगा आपको okay thank you